तो दोस्तों, अगर आपको भी रेस्टोरेंट या ढाबे का खाना बहुत ज़्यादा पसंद है तो ये वीडियो आप ही के लिए है, क्योंकि आज हम आपको ढाबे या रेस्टोरेंट में paneer kolhapuri कैसे बनती है इसके सारे सीक्रेट टिप शेयर किए हैं। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक मैजिकल मसाला बनाएंगे, जैसे ये सब्ज़ी कई गुना स्वादिष्ट और मज़ेदार बनेगी। तो इसके लिए हमने एक बड़ा चम्मच धनिया लिया है और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, साथ ही 10 से 12 काली मिर्च डालेंगे, 4 लौंग डालेंगे, एक छोटा सा टुकड़ा, मतलब बिल्कुल छोटा टुकड़ा हमने जावित्री का और एक हरी इलायची ली है। साथ ही 2 छोटे टुकड़े चक्री फूल के और एक छोटा हमने काली इलायची ली है। साथ ही एक चम्मच तिल डालेंगे, एक चम्मच हमें डालना है खसखस, 1 टेबल स्पून डालेंगे हम मगज के बीज जिसे मेलन सीड्स कहते हैं। साथ ही डालेंगे 4 से 5 काजू। यहाँ पर मैंने 7 से 8 करी पत्ता ली है। 1 टेबल स्पून डालेंगे हम नारियल का बुरादा, 1 टीस्पून डालेंगे सौंफ। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, करी लीव्स और सौंफ महाराष्ट्र में बहुत यूज़ किया जाता है। साथ ही हम डालेंगे 3 से 4 सूखी लाल मिर्च। दोस्तों, अगर आपको सब्ज़ी ज़्यादा तीखी नहीं बनानी है तो आप मिर्च को बीज से तोड़कर इसके अंदर के जो बीज है ना उसे निकाल लीजिए। इससे आपकी सब्ज़ी ज़्यादा तीखी भी नहीं बनेगी, इसमें मिर्च का फ्लेवर और साथ ही कलर दोनों अच्छे से आएगा। तो चलिए इसे हमें अब थोड़ा सा भून लेना है। तो इसे हम गैस पर रख देते हैं और इसका कलर चेंज होने तक इसे मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। भुनने से ये थोड़े करारे भी हो जाएंगे और इसका स्वाद कई गुना बढ़ जाता है। तो चलिए हमने इसे भून लिया है और इसे ठंडा करके हमें इसे ग्राइंडर जार में डाल लेना है। तो चलिए ये ठंडा हो चुका है और इसे ग्राइंडर जार में डालकर सूखा पीस लेना है। और इस मसाले को आप कई दिनों तक स्टोर भी कर सकते हैं और जब चाहे तब इसकी सब्ज़ी बना सकते हैं। तो चलिए अब ये हमारी जो ग्रेवी का मसाला है तैयार हो चुका है। अब मैं आपके साथ एक दूसरे सीक्रेट टिप शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक ग्राइंडर जार लिया है, इसमें डालेंगे एक बड़ा टुकड़ा paneer का और इसे पीसने के लिए हमें डालना है दूध, पानी नहीं डालना है, दूध डालना है और इसे बिल्कुल फाइन पेस्ट होने तक पीस लेना है। तो इसे हमारी सब्ज़ी एक नेक्स्ट लेवल की ग्रेवी बनाकर तैयार करेगी। अब पैन में हमें लेना है 2 बड़े चम्मच तेल और तेल जैसे ही गर्म होगा हमें इसमें डालना है लगभग आधा चम्मच ज़ीरा। साथ ही डालेंगे एक तेज़ पत्ता और एक मीडियम साइज़ की प्याज जिसे बिल्कुल हमने फाइन चॉप कट किया है।
अब प्याज को हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस इसका कलर चेंज होने तक हम इसे भून लेंगे। और जैसे ही इसका कलर चेंज होने लगेगा, जैसे ये थोड़ी सी सॉफ्ट होने लगेगी, तब हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का टमाटर और इसे भी हमें बिल्कुल फाइन चॉप कट करके ही डालना है। तो आज की सब्ज़ी बिल्कुल ढाबे या रेस्टोरेंट जैसी ही बनने वाली है और इसके सारे सीक्रेट टिप्स आज मैं शेयर कर रही हूँ। तो टमाटर को पहले हमें थोड़ा सा मिक्स करना है। अब इसमें एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे और इसे हमें मिक्स करके टमाटर को गलने तक पका लेना है। जैसे टमाटर गल जाए, हमें इसके अंदर जो मसाला हमने तैयार किया है वो पूरा डालना है और इसे भी ऑयल के साथ भून लेना है। जैसे ये ऑयल में भुनेगा, इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। और अब हम इसमें डालेंगे लगभग आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और इसमें पानी डालेंगे। पानी डालकर इसे मिक्स करना है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने मसाले में ही काजू, मगज बीज ये चीज़ें डाली है, तो ये जो ग्रेवी में ना पानी को एब्सॉर्ब करता है। तो पानी डालकर हमें मिक्स करना है और ज़रूरत पड़े तो हम फिर से पानी इसमें डाल सकते हैं। और पानी डालकर जैसे ही मिक्स करेंगे, आप देख सकते हैं ग्रेवी कितनी क्रीमी और कितनी अच्छी बन रही है। तो दोस्तों अच्छे से भूनने के बाद यहाँ पर देखिए, जैसे आप इसे भूनते जाएंगे सारा जो ऑयल है वो सेपरेट होने लगेगा। और जैसे ही ऑयल सेपरेट होगा हमें इसमें पिसा हुआ paneer डाल लेना है और साथ ही दो टेबल स्पून डालना है क्रीम। तो मैंने यहाँ पर फ्रेश क्रीम ली है, आप घर की मलाई भी ले सकते हैं। और साथ ही साथ हम एक टुकड़ा paneer का इसमें ग्रेट करके डालेंगे। मैंने आपको कई बार बताया है कि सब्ज़ी जब भी आप paneer की बनाते हैं उसमें थोड़ा सा paneer ग्रेट करके डालिए, इससे paneer की सब्ज़ी में paneer का बहुत ही शानदार स्वाद आएगा और सब्ज़ी बहुत रिच और अच्छी बनेगी। अब जैसे हम सारी चीज़ें मिक्स कर रहे हैं, आप paneer की जो सॉरी जो ग्रेवी का टेक्सचर है उसे देख सकते हैं कितना शानदार आ रहा है। और दोस्तों kolhapuri paneer थोड़ा स्पाइसी, थोड़ा मसाल मसालेदार ही होता है और बहुत ही शानदार इसका टेस्ट होता है। ये देखिए सारा जो ऑयल है वो सेपरेट हो चुका है। बहुत अच्छे से इसकी जो खुशबू है पूरे घर में आने लगी है और बहुत मज़ेदार ये सब्ज़ी बनती है। अब मैं आपके साथ एक ढाबे वाली सीक्रेट टिप शेयर कर रही हूँ। तो दोस्तों जैसे सारी चीज़ें मिक्स हो जाए, भुन जाए, उसमें हमें आधी प्याज, कच्ची प्याज बारीक कटी हुई और आधा टमाटर बिल्कुल बारीक कटा हुआ डालना है। साथ ही जो टमाटर सॉरी जो हमने paneer रखा था ना 200 ग्राम वो डाल देना है और स्वाद अनुसार नमक डालना है। और नमक डालने के बाद दोस्तों हम इसमें डालेंगे लगभग एक चम्मच कसूरी मेथी और इसे अब हम मिक्स करेंगे। तो दोस्तों जो प्याज और जो हमने टमाटर डाला है ना, इसका जो हल्का चंकी टेस्ट जो है ना बहुत अच्छा आता है इस ग्रेवी में। और जैसे हम इसे मिक्स करके, जैसे हम इसे ढककर थोड़ी देर पकाएंगे ना, तो ये अच्छे से मिक्स हो जाता है और बहुत ही शानदार इसका स्वाद आता है। तो चलिए इसे अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अब हमें इसमें ऐड करना है पानी, क्योंकि हमें अब पानी डालकर इसमें थोड़ी सी ग्रेवी बनानी है और paneer को भी हमें इसके साथ पकाना है ताकि paneer के अंदर सारे मसालों का फ्लेवर अच्छे से आ जाए। तो चलिए पानी हमने डाल दिया है, इसे मिक्स करके हमें ढककर पकाना है। तो दोस्तों ये सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है और अगर आपको ढाबे या रेस्टोरेंट जैसा खाना पसंद है ना तो ये एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिए, आपके दिल को जीत लेगी, बहुत अच्छी लगती है। तो चलिए छः से सात मिनट हमने इसे ढककर पका लिया है और ये हमारी शानदार लाजवाब paneer kolhapuri बनकर तैयार हो चुकी है। लास्ट में इसमें एक बिल्कुल चिली का फ्लेवर देने के लिए यहाँ पर हमने मिर्च को बीच से कट करके ऐड किया है, लेकिन ये ऑप्शनल है, अगर आप तीखा कम खाते हैं तो इसे मत डालिए। अच्छे से मिक्स कर लीजिए, गैस बंद कीजिए और अब हम इसे परोसेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, आपके सामने हमने ये सब्ज़ी बनाई है, लेकिन इसकी टेक्सचर, इस ग्रेवी का टेक्सचर देखिए आप कितना शानदार है। और यकीन मानिए ये सब्ज़ी आप जब भी बनाएंगे आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो इसे बनाइए और अपने घर वालों को खिलाइए और इस सब्ज़ी का मज़ा लीजिए। अब इसे थोड़ा सा हम गार्निश कर लेते हैं फ्रेश क्रीम के साथ। तो दोस्तों आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा और अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।